अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome to kitchen with Ansharah. आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ कोकोनट चिकन, जिसके लिए मैंने लिया है आधा किलो चिकन लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च थी, इनको कूट लिया था, एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट, हाफ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट, हाफ कप तेल लिया है और ताज़ा नारियल लिया था ये, इसको पीस के तेल ना दूध निकाल लिया इसका एक कप तकरीबन, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर है, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च कुटी हुई और एक टेबल स्पून एक टीस्पून नमक, तीन से चार टेबल स्पून क्रीम लेंगे। क्रीम ना हो आपके पास तो आप मलाई भी ले सकते हैं। अब ये चिकन लिया है, इसमें डालेंगे लहसुन अदरक, हरी मिर्च डाल देंगे कुटी हुई, नारियल का दूध डालेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। इसको मिक्स कर दिया। अब इसमें डालेंगे सारे मसाले, लाल मिर्च, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया, काली मिर्च, नमक, इसको भी मिक्स कर देंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे आधा कप तेल जो लिया था हमने, इसको भी मिक्स कर देंगे इसमें। इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके छोड़ देंगे ताकि जो मसाले और इंग्रेडिएंट्स बाकी डाले हैं वो इसमें अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए, यानी वो उसका जायका अपने अंदर सोक कर ले और फिर इसको उसके बाद उबल गोश्त गलने के लिए चढ़ा देंगे। कढ़ाई में मैरिनेट हुआ चिकन डाल दिया है, इसको आधा घंटा हो गया था। अब इसको पानी इसको इतना पकाएंगे कि चिकन गल जाए पूरा। गोश्त गल गया है कोकोनट चिकन का, पानी भी सूख गया है जो इसने पानी छोड़ा था। अब इसमें डाल देंगे क्रीम दो से तीन टेबल स्पून और उसके बाद इसको सिर्फ तकरीबन दो से तीन मिनट भूनेंगे और फिर इसको उतार लेंगे और डिश आउट करेंगे। कोकोनट चिकन रेडी है। इसको सर्व करा है सादे चावल के साथ। आप चाहें तो आप इसको गार्लिक राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के बनते हैं। थाई स्टाइल की रेसिपी आज मैंने आपको बनाना सिखाई है। यकीनन आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ। और मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। दुआओं में मुझे याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।